आज मैं कर रही हूँ गैस स्टोव की क्लीनिंग और साथ ही साथ आपको भी बताती जाऊँगी कि स्टेप बाय स्टेप आप अपनी स्टोव की डीप क्लीनिंग कब करें और कितने टाइम में करें। क्लीनिंग के लिए ग्लव्स सबसे पहले हमें चाहिए क्योंकि इससे हाथ हमारे सेफ रहेंगे। दूसरा हमें चाहिए बेकिंग सोडा, कोई भी कंपनी का ले सकते हैं, डिश लिक्विड, और मैंने यहाँ पे लिए तीन ब्रशेस, एक metal brush, gap cleaning brush और टूथ ब्रश। ये हमारी क्लीनिंग करने में हमारी हेल्प करेंगी। और ये मैंने डीआईवाई स्प्रे बनाया हुआ है। यहाँ पे मुझे चाहिए एक स्क्रबर और दो microfibre clothes. सबसे पहले मैं ग्लव्स पहन रही हूँ क्योंकि इससे मेरे हाथ सेफ रहते हैं। मैं काफ़ी ज़्यादा क्लीनिंग करती हूँ तो मुझे ग्लव्स चाहिए होते हैं। गैस स्टैंड और बर्नर को हम साइड में रख लेंगे। सबसे ज़रूरी चीज़, ये हम गैस नॉब भी भूल जाते हैं। गैस नॉब्स को हटा के यहाँ पे भी क्लीनिंग करनी है। डीप क्लीनिंग का मतलब ही यही होता है। सबसे पहले मैं स्प्रिंकल कर रही हूँ बेकिंग सोडा। यहाँ पे मैं बेकिंग सोडा क्यों यूज़ कर रही हूँ वो समझना ज़रूरी है क्योंकि इससे अब्रेसिवनेस बढ़ जाती है। जब भी हम स्क्रब करेंगे तो इससे अच्छे से अब्रेसिवनेस आएगी और हमारी क्लीनिंग बहुत अच्छे से होगी। थोड़ा सा मैंने डिश लिक्विड लिया था ताकि अच्छे से हमारी गैस है वो साफ़ हो जाए और आपको किसी भी एक्स्ट्रा क्लीनर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप बस अपने घर में ही जो चीज़ें पड़ी हैं आप उन्हीं से ही साफ़ कर सकते हैं आसानी से। गैस के नीचे का हिस्सा हमें साफ़ करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम डीप क्लीनिंग कर रहे हैं। मंथ पे एक बार आप गैस स्टोव की डीप क्लीनिंग ज़रूर से करें, इससे आपका गैस स्टोव ख़राब नहीं होगा और जिस जिस तरीके से मैं बता रही हूँ उसी तरीके से आप गैस स्टोव अपना साफ़ कर सकते हैं। ये वाली ब्रश मैं हमेशा यूज़ करती हूँ, टूथ ब्रश हमारे काफ़ी ज़्यादा काम आती है। तो जा जिस भी पार्ट में हमारा हाथ नहीं जाता है गैस स्टोव के, वहाँ पे हम टूथ ब्रश का यूज़ करेंगे। और गैप क्लीनिंग ब्रश भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सारे क्लीनिंग टूल्स आपके पास होने चाहिए। मैं हमेशा जब क्लीनिंग करती हूँ तो टॉप टू बॉटम हमेशा मेरा रहता है कि मैं टॉप टू बॉटम ही क्लीनिंग करूँ। तो मैंने टाइल्स को साफ़ करते हुए गैस स्टोव के पास में आई हूँ। एक ये जो कपड़ा मैंने लिया है microfibre cloth है, आप चाहें तो कॉटन का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे microfibre clothes को यूज़ करना प्रेफर करती हूँ क्योंकि इससे काफ़ी अच्छे से क्लीनिंग होती है और ये काफ़ी लंबे टाइम तक भी चलते हैं। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। दो क्लोथ्स आपको यूज़ करने हैं, एक वेट क्लोथ यूज़ करना है, एक ड्राई क्लोथ यूज़ करना है। अगर आपको भी ये दिक्कत आती है कि गैस स्टोव साफ़ करने के बाद भी उसमें धब्बे रह जाते हैं तो आप हमेशा दो क्लोथ्स का यूज़ कीजिए। यहाँ पे मैंने एक बार वेट क्लीनिंग की है, उसके बाद मैंने ड्राई क्लीनिंग की है।
ये
देखिए काफ़ी अच्छे से मेरा गैस स्टोव साफ हो गया है। ये वाला मेथड आप दोनों गैस स्टोव में यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो ग्लास की हो या फिर स्टील की हो। गैस स्टैंड और बर्नर मेरे ज़्यादा गंदे नहीं हैं क्योंकि मैं टाइम टू टाइम इनको clean करती हूँ। अगर आपके वाले ज़्यादा गंदे हैं तो पहले प्री सोक कीजिए, पानी और डिश लिक्विड में भिगो के रखिए थोड़ा आधे घंटे तक, ताकि जो उसके ऊपर जमा हुआ है वो सब सॉफ्ट हो जाए और जल्दी से निकल जाए। यहाँ पे मैं सिंपल डिश लिक्विड का यूज़ कर रही हूँ और एक मैंने टूथब्रश ली है ताकि आसानी से कॉर्नर में सफाई हो सके। यहाँ तक अगर आप वीडियो में बने हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें क्योंकि आगे आने वाले टाइम में मैं बहुत सारी यूज़फुल वीडियो बनाने वाली हूँ जो कि क्लीनिंग से रिलेटेड होंगी, तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब ज़रूर करें मुझे। मैं हमेशा फोकस करती हूँ कि केमिकल कम से कम यूज़ हो। ज़्यादातर मैं यूज़ करती हूँ बेकिंग सोडा और विनेगर सफाई करने के लिए, तो मुझे काफ़ी अच्छे रिजल्ट भी मिलते हैं। और मैं आपको भी बताते जाऊँगी कि आप भी किस तरीके से बिना खर्चा किए कोई भी क्लीनर खरीदे घर पर ही डी आई वाई क्लीनर्स बना सकते हैं और अपने घर की साफ़ सफाई अच्छे से कर सकते हैं। जब भी आप सफाई करें तो टाइमर का ध्यान रखें, आप ना टाइम लगा लें कि आपको 15 मिनट देने हैं गैस स्टोव को साफ़ करने में, इससे जल्दी सफाई होगी और आपका ध्यान भी इधर उधर नहीं डिस्ट्रैक्ट होगा। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो please share, subscribe to my channel. आप कब सफाई कर रहे हैं अपनी गैस स्टोव की कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। Thank you so much.